और यहां पर मैं लगभग एक से डेड़ सेकेंड के बीच में तीन बंदे पेल देता हूं और बढ़िया बात यह यार मुझे पता भी नी था उपर बंदे बैटे हैं तो भाई लोग कैसे हूं? तो यहार वेलकम दी बैग बैग दी वेलकम और स्वागत आपका एक बीरा न्यूप गलत सीन से भरे पड़े गलत केंपिंग से भरे पड़े पड़े पपजी दो मॉइल कीम प्रे वीडियो में और ये मैच खेलते टैम यार ऐसा लग रहा था कोई पैसो का टूर्णामेंट खेलना हूं मैं हाँ मतलब बंदे वहीया हिलके नहीं दे रहे हैं डेट की तरह बैठे पड़े एक जगा पे और मैं सोच रहे हैं अब से मैं रूजोक के आलावा कहीं पी भी न जाओं अब तो रूजोक से भी भरूसा उठने लग गया है एक बंदा सामने उड़ते वे दिखा मुझे और पूरा रूजोक खाली है पूरा रूजोक खेर यहाँ पे मैं आता हूँ लेकिन पता जलता है इस घर पे भी कोई बंदा बैठा है तो फुटी स्टेप अभी तो उपर से आ रहे हैं लेकिन ये बंदा बहुत ही खतरना कुता है और ये बंदा जो मेरे लेफ्ट में आ गया अचानक से नजाने कहां से भाई चलांग लगाते हैं फुटी स्टेप पहले उपर से आ रहे थे अचानक से बंदा लेफ्ट में खड़ा है बहुत भड़ गई थी एक टाइम के लिए खेर उसका टीमेट भी इधर आता है दोनों को पेल दिया दोनों पे सस्ती लूट बतलब रोजोक आए हैं यार क्या चाहिए ये सोडगर मिलगी वो भी बहुत बड़ी बात है तो देखो रोजोक में दो ड़ाई बंदे आयोते हैं एक आद बोट आयोते हैं उनको पेलता हूँ और जैसा कि मैं क्या ही राता है यार हर कोई सेफ खेला है मुझे नहीं पता क्यूं सीजन खतम होने वाला यार अब कहां तक रेंग पूस होगी खेर जो भी हो आगे सकूल में भी बंदे बैटे होते हैं और दिखता है मुझे एक बंदा ओपन में भगते हुए अब देखो इस बंदे को मैं ओपन में नोक करता हूँ ठीक है नजाने क्या कर रहा था ये ये बोट पेलने आया था या साप बनने आया था यार हमें कद्दू भी नहीं पता मुझे इतना पता है बहुत जोड से लालस लगी है भूक की पेलने पड़ेगा गुसके और मेरी गनों की हला देखो एक है M16 जो की ठीक ठाक गन है लेकिन उसमें सिर्फ 16 गोली है और दूसरी गन को गन बोलते वे भी सरम टैप आती है मुझे और जिस हिसाब से ये बंदे इधर उदर भगरे ना यार मैं समझ जाता हूँ वो बंदा जिसे नोक किया था वो रिवाइब हो चुका है तो करना क्या है यार गने कितनी विसास्ती हो ग उस डबल हो जाता है और ये देखो क्यों मैं इस गन को सस्ती बूलता हूँ अब मैं मानतों यार मेरा सप्रे भी सस्ता था लेकिन अगर यूएमपी के अलावा कोई भी और डंग की गन होती न वो बंदा सो परतीसात नोक हो जाता खैर अब दिक्कत की बात नहीं क्योंकि य और हमारे भाई यहीं कई बैठे पड़े हैं फुटी स्टैप आने भाई के और देखो मैं सामने की तरफ देखता हूँ क्योंकि सामने एक और बंदा था इनका लेकिन वो बंदा क्या करता है गाडी लेके गायब हो जाता है यहां से ठीक है और वो वही बंदा है जिसको मैं नौक वे भाई को रिवाइव दिया उनके टीमेट्स ने जान की बाजी पे खिलके उस भाई के टीमेट्स ने रिवाइव दिया उसे और उसके बाद सारे टीमेट्स ठिल गए लेकिन भाई बचके निकल लिये मतलब बंदे ने सोचा भी नहीं कि यार बदला लेलू या लेकिन हम इतने ढीट हैं वैसे ये जो भी हुआ तुक्के में होगा लेकिन उस बंदे को पकड़ के पेलेंगे खैर फिलाल मैं भगरा हुता हूं गाड़ी लेनी के लिए लेकिन उतने में ही एक गाड़ी सामने आ जाती है और इस गेम को अचानक से क्या हो गया है यार मेरे समझ के पार है खासकर ये वाला सीजन भाई हर कोई बंदा हर कोई बहुत ज़्यादा सेफ खिला है जैसे इस भाई कोई देख लो जिसे अभी नोकिया ना जाने कहां वो उतरा होगा भाई गाड़ी लाता है गाड़ी रोक लानी आएंगे तो कोई दिक्कत नी जगा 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 जाके पेलेंगे और जैसा कि मैं क्या ही राता यार वो बंदा जो बचके भगा उसे पकड़ के ज़रूर पेलेंगे तो देखो क्या सीन होते हैं यहां पे और जिस बंदे को अभी अभी उजी से पेला ना यह वही बंदा है जिसको मैंने सकूल के सामने पेला था और यह वही बंदा है जो सामने से बाइक लेके भग गया था मतलब भाई रोजोग उतरे रोजोग भी नहीं यार सकूल उतरे सकूल के बाद लड़ाई हुई भगे वहां से और सेभड़नी पहुँच गए और भाई की किसमत इतनी खराब हम वहां पे भी पहुँच गए डिरॉप लेने गया था बंदा सामने मिल गया कैर जो भी हो आगे जाएंगे और आगे जाके धंग से बंदे भी लेंगे सकूल सकूल से लड़ेंगे और एक खतरनाक सकूल वाइब भी देखने को मिलेगा लेकिन उससे पहले धैड़ पैड़ बात कर लेते हैं हमारे सपॉंसर की तो यार इस एप या फिर वेबसाइट का राम है एक एकस बैट जिसके मदद से आप कई सारे गेम्स कहल सकते हो इसमें कई सारे मिनी गेम्स कहल सकते हो और e-sports पे बैट बूट लगा सकते हो साथ ही साथ इसमें आपको 7000 रुपे तक का बोनस मिलेगा आपके पहले डिपॉजिट में अगर आप मेरा प्रोमो कोड य गूगल पे सब कुछ है इसमें और यार आखिर कार जाके थोड़ा सा एकसियों देखने को मिलता है तो दो बंदे नौक कर चुका हूँ और जहां तक मुझे पता है एक और बंदा इनका यहीं कहीं जिनता है अब देखो जहां से हमने शुरुवात की थी वहीं पे आके पहुँच गए है दुबारा रुजोग पे उतराता सिर्फ दो किले मिली थी वो भी ढंक से नहीं मिली थी यार उसके बाद दुबारा रुजोग की पहाड़ी पे आता हूँ और एक तीन बंदों की सोकॉड मिलत तो क्या पता जोर्ज गए हो बंदे क्या पता गलती से जोर्ज पहुचे हो बंदे तो जोर्ज का तो पता नहीं लेकिन यार इस घर पे जरूर होते हैं अब अगर आपको याद होगा तो यार एक का दिन पहले मैंने नेट को चक्मा दे दिया था नेट मेरे मूँ के सामने आया मैंने दरवाजा बंद कर दिया और नेट कहीं और ही निकल लिया और याद करो यार मैंने बोला था नेट बदला जरूर लेगा तो हाँ यही है यही वो मैचे टाइम आ गया है नेट का बदला लेने का मेरे से और यहाँ पे मेरे से नेट अपना हिसाब बराबर कर लेता है अब देखो मैं उस छोटे गराज के अंदर होता हूँ मैं बोलता हूँ यहाँ से कट लो यह लोग नेट 100% गारंटी डालेंगी यहाँ पे तो मैं क्या बोलता हूँ सोचता हूँ इनी के घर पे गुशूँगा मैं धेड़ पेड़ वहाँ से निकलता हूँ हील करता ही वहाँ से भकता हूँ तकी मेरे पे नेट न पटे और मुझे क्या पता है यार जहां पे मैं भक रहा हूँ वही रस्ते पे रस्ते पे ही नेट पड़ा है अब या तो जो बंदा नेट कर रहा है वो भच से खतरनाक 1000 IQ वाला गेम प्ले कर रहा है भाई मतलब रोड पे नेट फेक दिया या तो फिर वही हो रहा है यार जो मुझे लग रहा है नेट बदला ले रहा है मेरे से अपना खैर नेट ने जो भी गलत सीन करने थे कर दिया यार पहले नेट से डैमेज हुआ उसके बाद गन से नोक हुआ उसके बाद दूसरे नेड ने तो भाईया रस्ते पे ही नौक कर दिया लेकिन अब अंदार आ चुके हैं और अब आराम से समभल के समभल के रस्त करना पड़ेगा और अगर आप मैप में फुटी स्टेप देखोगे न भाई चार-चार आ रहे हैं चार-चार बंदे बैठे पड़े हैं उसके उपर से तामबे पे सुहागा करने के लिए भाई लोगों ने समोग भी कर दिया है समोग भाईया दिवार के आरपार आ रहा है छत से नीचे समोग दिख रहा है खेर जो भी हो सामने वारे छोटे घर पे मैं ये जलती बोतल पे आग फेग देता हूँ और अब यहाँ पे इस टीम के चारो के चारो बंदे चट पे जा चुके हैं अब देखो यहाँ पे अगर अंधार रस किया न भाई एक ही चीज बनेगी वो है पेटी और ऐसा भी नहीं की यार नोक वावा देख पाओगे आप अपने आपको और फिर पेटी नहीं भाई जब चार बंदे गूली चलाएंगे न सीधा पेटी ही देखने को मिलेगी और यहाँ पे यार सब कुछ मेरे समझ के भार हो जाता है ना जाने कौन नेट कर रहा है, कौन गोली चला रहा है, कौन समोक फेक रहा है और बाहर पे भी कोई बंदा बैठा है, वो भी दूसरी सोकौर का क्योंकि चार बंदे तो यहीं उपर पे बैठे है तो देखो मैं भी धीरे धीरे रस करूँगा यार, धीरता यहाँ पे दिखाई न, यहाँ पे सीधा पेटी वनेगी और इतना भटकने के बाद धीरता की वज़े से पेटी वन जा यार, बहुत दुखोगा, दिल पे धर्दोगा तो करना क्या है, धीरे धीरे देखेंगे की सीन क्या होता है पहले तो मैं इंतेजार करता हूँ इनके नीचे रस करने का लेकिन ये भी खतरना के यार, इनको भी अपने पॉइंट बहुत ज़्यादा प्यार है तो ये भी रस नी करेंगे और यार ये लोग 1000 IQ नेट कर रहे थे तो मैंने सोचा क्या पता मैं 12 IQ गेम प्ले कर दूँ साइट से लेकिन कदू कुछ नहीं होता और यहाँ पर अब मैं थक चुका होता यार मैं बोलता हूँ एक नेट करूँगा कोई ठीलेगा तो ठीलेगा नहीं तो यार सीधा ही रस करेंगे उपर ओ इतने गए दो नोग बहुत लोग है और यार मैं सच बता रहा हूँ मेरे को विश्वास नहीं हो रहा होता कि भाई मेरे सस्ते नेट से दो बंदेनों को गए भाई मैं समझ नहीं पा रहा है और यार अब ऐसा फिलिंग टैप आ रहा है कि यार नेट और मेरी दुस्मानी आखिर कार जाके शायद खतम हो चुकी है वैसे मुझे न लगता है यार क्यूंकि मेरे नेट सस्ते ही रहेंगे ये जो भी हुआ ये तुक्के में होता है मेरे साथ खेर जो भी हो मैं अपने टीमेट्स को रिवाइफ दे देता हूँ उपर दो बंदो की पेटी बना दी थी और नीचे पता नहीं कौन सी सोकॉड का बंदा खड़ा था उसकी भी पेटी बना दीनी चाही तो अब टाइम आ गया यार बाकी के दो बंदो को पेलने का उपर जा लेकिन सिर्फ एक घर पे भाई पांच-पांच बंदो की किल मिल गए बहुत ही बड़े आयार सही है कम से कम किल तो बड़े थोड़े खैर अब यार जो श्टैप आगया था अब लग रा था कि भाई हाँ हो सकते हैं वीडियो बन सकती है 20 से जादा किल हो सकते जिन्दगी म और धैड़ पैड जो भी याँ पे लूट पड़ी होती है सारी उठा लेते हैं और देखो बंदे हट से ज़्यादा अलाइव हैं अभी और अगर आपको ऐसा लगा कि यार जो मैंने अभी किया वो गोली की बरबादी है तो यार जो सीन आगे होने वाल है न उन्हें देख कि आप बोलोगे यार थोड़ा सा रहम करो गोलियों पे थोड़ा सा और यहां पे मैं लगभग लगभग सो गोली बरबाद कर देता हूं हना वो ठीक है यार चलो गोली बरबाद की कम से कम बंदा तो ठिले बंदा भी ठिलके नहीं देता मैं सोच रहा हो तो भया आज तो गाड़ी फाड़ेंगे और हमारे भाई उसका हेलमेट फाड़ देते हैं खैर जो भी हो उसके बाद में आगे रस करूँगा और यार आगे जो होने वाला है न बहुत ही खतरना कोने वाला है मजा टैप आजाएगा देखके तो आगे वाले गरों पर लड़ाई चल ली होती है करना के आयार किलका मैं अभी भी बहुत भूका होता हूं तो उठाता हूं गाड़ी और देख पटक के मारता हूं घर पे और यहां पर मैं लगभग एक से डेड़ सेकंड के बीच में तीन बंदे पेल देता हूं और बढ़िया बात यह यार मुझे पता भी नहीं था उपर बंदे बैठे हैं अब देखो मैप में फुटी स्टैप जरूर दिख रहे थे लेकिन यार मैं अपने ही नसर में आगे वाले बंदों को पेल दा था तो मैं पीछे मुरता हूं मुझे एक बंदे का पाउं दिखता है अंदर गुसता हूं भा और इसी के साथ ये दूसरी सोकॉड जो दूसरे घर पे बैठी होती है वो भी साफ हो जाती है तो भाई लोग यार वो एक देट सेकेंड में तीन किल वाली चीज के लिए और ये दो-दो सोकॉड को एक साथ पेलने के लिए यार लाइक ठुकना मत बुलना बिलकुल पेल के नीला टैप कर दो और खुसी की बात ये है कि भाई ये जो बाहर बंदे है ना इन पे AWM और ग्रोजा भी पड़ी होती है तो इससे जादा क्या चाहिए जिंदगी में किल भी ठीक ठाक हो गई बंदे भी ठीक ठाक बचे हैं और यार गन जितनी महंगी हो सकती है उतन तक मुझे पता है और बंदे यहीं से देखने को मिलेंगे और यार AWM उठाइए तो थोड़ी सी थोड़ी सी सस्ती सनाइपिंग भी करनी पड़ेगी तो यहां पर मैं आ गया हूँ और हमारे साथ साथ एक गाड़ी भी आ रही होती है सामने से और गेम के आखिर में आते आते मैं बॉटो वाली हरकते करने लगता हूँ ठीक है गोली चलाई गोली चलाई डेमेज दिया और बस वहीं पर रुग गया मैं डेमेज के अलावा कद्दू कुछ नहीं उखाड पाए मैं और उसके उपर से आर बंदे पेलने की बजाए बंद वहीं पर हील बैटल करके बैठे खैर जो भी हो यहाँ पर बचे कुछे बंदे बाकी हैं एक सामने गाड़ी गई है पाहड के पीछे जिसको मैं सिर्फ डेमेज दे पाया और पाहड के पीछे यार लड़ाई भी बिड़ जाती है और अपने पीछे भी बंदे होते हैं जो क कि भक्ते वेजोन आएंगे तो यार तभी पकड़ लेंगे उन्हें ख्यार एडबल एम होती है तो मैं निकालता हूँ सकोब खुल के देखता हूँ कि सीन क्या चलने है और अखिर कर एकाड़ बंदे देखने को मिलते हैं और ये बंदा जो पीक कर रहा था ना यार ये बहुत अलग लेवल में खेल ला है हमारे भाई वो टूटी वी दिवार के उपर चड़े हैं उसके उपर से घर के पीछे हैं और वहां से पीक कर रहे हैं खेर जब तक मैं उस बंदे को गलती से हैट सौट पेलता हूं तब तक यहां पहड के पीछे लड़ाई या भीड़ जाती हैं सवकोब वगेरा खोल के देखता हूं मैं लेकिन यार वो लोग अपने में लड़ रहे हैं तो देखो पीछे से भी जोन आ रहे तो यार बंदे भी भगते वे आएंगे तो भाई रिवाइब हो गए हूं गयार रस्ते में पकड़ते हैं भाई को इदे बेला और इसी के साथ यार में दो बंदो को तो रोड में भगते वे पकड़ लेता हूं लेकिन उनका आखरी टीमेट उस बेराउस के अंदर गुसा है साथी साथ पीछे से भी बंदे आ रहे जो पहाड के उपर चड़े वे थे तो देखो दिक्कत यह है गिरे चुने बंदे बाकी हैं कुछ बंदे जोन से भी ठील जाते हैं तो मैं सोचता हूं इस बंदे को पकड़ते हैं उसके बाद उस बंदे को देखेंगे जो पहाड के पीछे गाड़ी लेके भगा था तो करना क्या यार अंदर रसकर देते हम और इसी के साथ जो भी बंदे रोड के उस पार से भग के आए थे सब को पकल लिया गया सब की पेटी बन गई अब बस एक ही बंदा बाकी है और जहां तक मुझे पता है यार ये वही बंदा है जो गाड़ी भगा के गया था जिसे मैंने बॉटो की तरह डैमेज दिया था तो देखो AWM पड़ी है तो क्यों ना गलती से हैट सोट हो जाए अब कुछ लोगों को लगेगा यार ये फ्लिक सकोप था कुछ को लगेगा भाईया ये क्विक सकोप था लेकिन देखो हम सबको सचा ही पता है ये कद्दू भी कोई सकोप नहीं था इसे कहते हैं तुको के बल पे काम चलाना इसे कहते हैं गलती से हैट सोट और उसी गलती से हैट सोट के साथ यार चिकन चुकान हो जाता है तो बस भाई लोग आज की वीडियो में इतने ही बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए जाते जाते वीडियो पे लाइक पेलना मत बूलना यार बिलकुल ठोका पीटी गर के नीला टैप कर दो उसे और अगर आप यहाँ पे नए हो तो करो सब्सक्राइब और भी ऐसे गलती से हैट सौट कदू सको वगेरा के लिए और वो जो डेर सेकेंड में बंदे पे ले यार ऐसे सारे गलत सीन के लिए सब्सक्राइब करना मत बूलना और जाते जाते भाई लोग एक एक्स बैट चेक आ झाल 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 झाल